नमस्कार मी मधूरा वरश्य रुगण सेवे मधे कारे रता है जुपिटर हॉस्पिटल ठाने हैंचेशी ता सलग नासुन चेस फिजीशियन और पलोमनरी डिपार्टमेंट चा त्या प्रमुख संचाल का है और त्या ओर्णरी टीबी स्पेशालिस देखिला है शिवडी इते उपनगरातील एका मोठ्या टीबी हॉस्पिटल मदे त्या युनिट हेड देखिला है त्या सर्टिफाइड क्रिया योगा टीचर देखिला है और रुगणान से सरवांगिन पुनरवसन करना कड़े त्यान सा विशेश असा कल असो गेले पास वर्श्वान पसुन जुपिटर हॉस्पिटल मदे क्रिया योगा और मेडिटेशन प्रोग्राम त्या राबोता है और रुगणान ना तैसा प्रच्छन्ड चांगला असा फाइदा होता है त्यास बरोबर तीवरेश वसना सा जास्ता त्रास असलेला रुगणान चा सरवांगिन पुनरवसना साथी तैनी साउंड थरेपी सुरू के लिए सध्यात्याक शैरोगा वरील संशोधन कार्यात व्यस्ता है जुपिटर होस्पिटल ठाने है सरवा वैदे के सिवा सुविधा नामांकित अनि निश्ना डॉक्टर्स वारे उपलबध करून देनार भारता तील एक अग्रगणने असव होस्पिटल आ है जुपिटर होस्पिटल कारेर ता है चला तर आज अपन कोविड नंतर चा दक्षेती विशी विस्त्रू चर्चा कुर्या डॉक्टर अलपा दलाल हैंचाची लगे चास डॉक्टर पुद्धा स्वागते अने अच्छा अपला विशेफार महत्वास है जसा अत्ता पन पहतोई की सध्या कोविड नाइन्टीन साथी आता लस यह घातले लिया है तेचे वरती प्रभरत सांशोधन सुरुआ है यह अनुशंगा ने फ़र महत्वासा प्रश्ण तो मंझे जरी कोविड हा आजार गेला आठ नव महिना पसुन भारता ताला असला तरी देखिल हा इत्तर रोगान पेख्षा बेगड़ा आजार आहे असका आता गेले आट ना महिने या एका आजार आपले आला एवड़ा प्रभावित केलेले शाररीक, मानसिक, सामाजिक आनी आर्थिक स्तरा नुर आचा परिणाम धाला है आजब कोविड हा आजार तक फलू चा आजार आपला इनुघना पेख्षा आनुभाव गेतलेला है आणि टेकनिकली मंटला तर हाँ आजार हाँ मल्टी सिस्टम आहे कि एक पेक्षा अधिक सिस्टम वर अचा परेडाम हो तो मन्जे पोस्ट कोविड पेशंट जे रीकवरी करत असता तेवे दन जा पल्मनरी हाड लंग्स ब्रेन आणि अचा वेगया वगया सिस्टम वर स्नाय परेडाम हो तो आणि तेला रिकवरी ला वेल ला आखतो मनुना आजार नॉर्मल फ्लू पेक्षा बेगळा है बरबरे बरे अधा परांत आपन बगितला की लाखो पेशंट्स लाख खरत कोविड-19 होन गेलेला है अनेक पेशंट्स है चातुन बाहरे ही पढले अनेकांसा हमादे दुर्देवी मृत्यू जालेला है यह सगया गोश्टी आहित मातरी जिवा जे पेशंट कोविड मनन बाहर पढले त्याना खुब वेगविगा समस्ताना सामोर जावा लाखते है यहामादे सगया जासला मोठा प्रमानात आपन बगितला थक्वा हां मोठा प्रमान अशा पेशंट साथी आणि एकोड़ास अशा रुगनान साथी तुम्ही का सांगाल एकता हा प्रकार मांज़े जो पोस्ट कोविड सिंड्रोम आपन मनतो तो किती कॉमन आहे ते जानूंगेन आवशका है अपनाल महाईती है का जवल जवल अहिशी टक्के कोविड चे सेख्व थे पंद्र पीस टकोविड सिंड्रोम आपकर्च हो पोस्टा सेख्या तयानन आहे विदा तेक सख्क्या अवशां वहता है तेवा आसा तैचा सर्वे मादे अनुमान जाला का जवाल जवाल 25,000 रुगणा है पोस कोविड चे पन माजा आसा आंदा चा है कही संख्या बर्यास पेटी नी वाडली अशना राता और एक युएसे मादे सर्वे केला तो खूपस इंट्रेस्टिंग त्या मादे असा करला क अट्राते सोतिष वयो गटाचे जे रुगणा होते जे एकदम तरून आणि तेनना काही प्री एक्जिस्टिंग आजार पन नौत त्या पेशन ना सुद्धा कोविड जाला नंत तीन अठवडे परेंत त्यांची रीकवरी जाली ही नौती आणि मनुन हाँ आजार खुप काम करूं कर नहीं चांड नहीं değer मुत रुगणा है काय स्टम सनसे हैं तो जानु शुम्तवशना मारी सिम्टम होते नौन स्टिम मंजे पतिक त्वा काम करनेश। दूसरा जुट्व कोमन सिम्टम है तो ब्रेथ Virtaling धाप लाग ने नहीं तीसरा मंजे जानी भाडी लागने आणि छाती भरल्या सारकवाट, राय कॉप, हासुदा कुप कॉमन है, तो हे सग्रे सिम्टम्स, और पोटा चे विकार पन बरेस पेशन ना होता, तो पोट गच्च ओन, भूख न लागन, डाइजेशन वीक ओन, तो हे सग्रे माइल सिम्टम्स आहेद, पन सग्रेयात महत्वा परिणाम जाला, रूदया ची पंपिंग केपैसिटी ही कमी हो शकते, और ब्रेन वर परिणाम जाला, तो तो तेनना ब्रेन स्ट्रोक हां यो शकतो, और शग्यात महत्वाट सा मन्जे यहाँ पेशन ना रक्तान मंदे क्लोटिंग ची टेंडनसी आती वाडते, ताचा मोई एंबॉलिजम, अशे काई कॉंप्लिकेशन हो शकता, आता एक महत्वाट जे सिम्टम आहे, ते सग्यानी लक्षाद घणो खूप आवशक है का पोस कोविड मदे साइकोलोजिकल इंपक्ट खूप मोठा इंपक्ट असतो, और त्या पेशन ना एंग्जाइटी, प्रेशन ना इस डिजॉडर मनुट बंटो खूप कॉंबन आहे, त्या मदून देना बाहर काणने साथी साइकोलोजिकल लेवल पर भरपूर काम कराव लागता, बरबरे, मंजे या सगया, खरता बाबीन वर्ती लक्ष्य देना फार महत्वाट जे जुपिटर हॉस्पिट पोस्ट कोविड साथी फार असा वेगला सा खरता डिपार्टमेंट तुम्ही के लेला है और अनेक पेशन्ट यह उन ट्रीटमेंट घेता साथ, मैं दॉक्टर रियास अलुशंगा ने अजुने महत्वा सा प्रशने चारा जाए, कोविड जसा बाहरता ताला तसे अनेक अजुने ही कोविड बदल आहे, महें कोंटे आहे प्रामुख्या ने त्या बदल काय मारगदर्शन करा है? यह उन्प्राइशन अज़िए अन्प्राइशन ऊच्शन आए, कि यह उन्प्रामान खूब कमी आहे तर से रिया ने तुसरा वाट प्रामान की साइकोलोजिकला है, बदल के था सिम्टम्स, थक्वायन आज़िए ने, बदल के शब्राइशन वाटना अगजाएटी वाटन आपन से निदान न करता आपन जाओन मेडिकल टीम ना भेटन आणि दाखावन हे खुप आवश्यक है कही दा पेशन ना असा गाईर समझ असतो कहा है यह सिम्टम्स असता ता आपन नॉर्मल अक्टिविटी सुरू के लिए कहे बर होना आपन नॉर्मल अक्टिविटी करे ला शुरूवात करता दानि मा ठकवायों थाना पर शुट्टी हावी लागते हैं अजू नहीं डेप्रेशन यह था यह सगया गाईर समझ पोस्ट कोविट सिंड्रोम बदल ना है अर्था तस कोविट जा पेशन्ट ला होन गेलेला है त्यानी अपली नेम की कशिकाजी कितली बजे साधर अंटा कशे उप्चार पद्धती ता दुमी देलेला असात्मात्रा त्याचा उप्योग नेम का कसा काय होतो यह बदल काय सांगा था पोस्ट कोविट भाल्या नंत पन सग्यात महत्वाचा यह पोस्ट कोविट रिकावरी में जो गोश्टिन चा भागास्तो ते तुम्सा आहार तुम्ची जीवन्षयली और एक्सराइज और मानसिक रिकावरी यह चाहे चार जे कंपोनें अत्याचा खूप महत्वा है अहारा मदल बदल करना खूप पन जरुका दुम्माला डायबिटेज किवा खिड्नी चा आजार किवा खाई मेडिकल कंडिशन अशे तर फड़ और भाजा किवा प्रोटीन डॉक्टर चा सल्ला शिवाए आपनास घ्यून नहीं है वर्म फूड घरी के लेला फूड हे खान खूप महत्वाचा है दूसरा प्रिधिंग अग्सेसाइस अग्सेस साथ भर पूर फायदा हो तो कांट का पोस्कोविड पिरेड महें मानसिक तनाव एंग्जाइट आणी डेपरेशन है खूब कामना है त्याशा वेस तुम्ही ब्रीधिंग एक्सेसाइज अडिमेडिटेशन करना चा भर पूर फायदा होतो और अक्टिविटी कसा तुम्ही प्लान करना समझा दुम्हाला पोस्ट कोविड सीरियस आजा रहा है कि वह ऑक्सिजन ची गरदा है तो हरु हरु तुम्ही कॉडिनेट करूं कसा तुम्ही रूटीन अक्टिविटी मेंदे परत याद तास गाइडन वेड़ो खुब आव करना कि मा प्रेंट्स परोबर कॉंटाक मदे रहाना मेडिटेशन करना काई होबी डेवलप करना याज अगया गोश्टन तुम्ही मेंटल रिकवरी पाण हे खुब व्यवस्टी रिते हो शक्ति है यहाँ जोडून मला खरे तो तुम्हाला प्रश्ण वेचा रहा है कारण क कि जिवा कोविड होतो त्या वेई डॉक्टर्स आणी नर्सिस त्या थिकानी उपलब दासा त्या पेशन्ट ला कोविड जालेला है तैंचे मनोबल वाडवत असाथ मात्र पोस्ट कोविड नंतर बर्याश्या समझ से उद्भोता जसा तुम्ही अत्ता मनाला है कि मानसीक आपड़ खचुन जातो है जाला मत्र आत्ता जुपिटर होस्पिटल मदे यहाँ साथी पोस्ट कोविड सेंटर तयार करना ता लेले तैंचा नेमका काय फाइदा यहां पेश्ट ला जालेला है और यहां मुख्य हेतु काया है त्या ठीकानी नेमका काय केला जाता है कासर पोस्ट कोविड क्लिनिक जामी सुरू केला है एक महीना बरा मदे बरेश्च पेशंट यह उन त्यानी ऐसा फाइदा गितला है त्या मदे आमी टीम तयार केली आहे तैसे मेडिकल टीम अधी पेशंट पूर्ण पने असेस्मेंट होता है मेडिकली तैना काय काय तरास आय का क्लिकेशन है थैसे असेस्मेंट होता है मार्यक्ता पंश ना एकसरे एकसरे सेस्कैन अधी काय काई अःसे हैं जाता त्वार्ण था आइकाद निए प्रेहाबिलिटेशन प्रोग्राम मदे अथला जाता है। आमची रीहाबिलिटेशन टीम जी आहे। पेशन्स पर अरुपूर महिनत गेते तेनना ब्रीधिंग एक्सराइसी शिकवली जाता है। तेन्न यह लवचिकता वादना साथी फ्लेक्सिबिलिटी एक्सरसाईज निर निर निरा एक्सरसाईज अंदर गाइड़न्स केला जाता है डायाट ची अडवाइस दिली जाते तान्ना डायाट मदे अहारा मदे बदल केला जातों अच्छा वतेरीक एक खूप वेगी अशी अशी अक्टिवीटी जी आमचा सेंटर मदे चालू केली आती मैंजे ग्रूप थेरपी ग्रूप थेरपी मदे सगले पेशंट एकत रहता त अजारा बदल महाईती देली जाते तान्ना अहारा बदल एक्सराइज शिकावला जाता योगा और ब्रीधिंग एकसराइज शिकावला जाता तान्ना आमी साउन थेरपी मनूं एक वेगा अखूप रिलाक्स सेशन साटी चालू केलेला एक प्रोग्राम मेहें तही ते तो अगे प्रक्रिया चाला जाते तो अखियात महत्वात जो जे पेशंट कोविड आजारा मद बरे था ले ते यहां तैन्सा अनुम्हाव शेर करता तान्ना थे हामाई खूप इस पॉजिटीव बूस्ट मेड़तों बाकी चापेश्चन्स ने अगदी अगदी आनि माला वट यहां सना चे एकुण स्काहें महत्वाँ चाहें कि रीहाबिलेटेशन अप्ला नंतर मांतर में पेशन ना पूर्ण तहां शारेडिक मानसिक और शामाजिक चरह था वर ना नॉर्मल सीवण आंलए है रीहाबिलेटेशन आहें यहां बदल आपले देशा मदे महीतिच अभाव आहे, तेवडे एक्सपर्ट्स पन नाही है, पेशन्स अनी डॉक्टर दोगान मदे अवेर्नेस खुब कमी आहे, तर आपन वंटो, खुटलाई आजारा मदून बरो होने साथी आपन आउशद घेतो ते महीतिच आहे, पड ज आपता पेशन्त बरें धाले कि जातले 12 पेशन्त घरी गेला नंतर वीडियो कॉल करना टेली रिहाबिलिडेशन थेवला और थ्याम होए त्याप पेशन्त से जववजवड शंबर ते दीडशे मिटर नी वाकिंग कैपैसिटी वाडली त्या बाराव पेशन्त आतले काही अगदी खच्चला होता तो शाड़े सहा किलोमेटर साइकल रोज चाला होता अशा परिस्थिती मधून वंजे रिहाबिलिटेशन मोळे शारिरिक शम्ता वाड़ते गौण्फिडन्स वाड़तो तुम्चा कोडिनेशन बालन्स अणि तुम्ही परत तुम्चा जीवन नॉर् कोविड मदे वक्तोस पनात गेली पास वर्षा मी डेपार्टमेंट साला हो तो आणि अशे निर निर आजारा मदे बरेस पेशन चे पॉजिटिव फीडबाक है अमाला मया लेले अगदी आणि माला वाट्ट की जानना कोड़ाला कोविड हो उन गेला असे लाए कोविड न जोपास ने तेता या सग्या गोष्टी या नुशंगाने करून घेतले जाता अनि मुलात में डॉक्टर स्थाट इकाने उपलब दाहेद स्वताय डॉक्टर अलपा दलाल या सग्या वर्ती लक्षट हुना साथ साउन ठेरपी मदे तान्चा खास खरता हात खंड आए डॉ आपने एक छोटा सा ब्रेक ग्यानी ब्रेक नंत आशी चर्चा पुढेचा लोठिया तेमा हितागुज मुदे बेजले एका छोटा शेवरिक ची कुठे ही जाऊन का पहात्र आमचा खास करिक्रम हितागुज ब्रेक नंतर हितागुज यामचा खास करिक्रमात अपलो पुन्धा एकदा स्वागत आणी आज अपन चर्चा करतो है कोविड नंतर दक्षत आणी पुनरवसनाचा महत्व आणी याविशे अपलेल आमारेक दर्शन्त करता है डॉक्टर अलपा दलाल अपन पुन्धा एक किती महत्वा है कोविड पोस्ट कोविड नंतर काय नेम की काज़ी है या बदल जानूंगे तला मातर एकुणाच पुनरवसन आणी फीजियो थेरेपी याचा देखिल तिकत्कच महत्वा है ते का है त्या बदल काय समझाओं सांगा अपन आतास समझ लगा पुनरवसनाच किती महत्वाचा फाला है पेशंट ना बर करने साथी नक्की पुनरवसना मदे के रिहाबिलिटेशन का फीजियो थेरेपी मदे काय केला जाता है जब पेशंट आजारी यस्तों बरेज दिवस होस्पिटल मदे यस्तों त्याचा जेस नायू आहे खुप वीक होता तानी ल जीडिशन्ट पैटरन ही चेड्र के ली जाते जाते मजे पेशंट प्टीश थे खालतावधवाड़टे लवाड़धा ना मसंट्रेंग मदे पेशंट मसंट्रेंट ची कशि वाडवाबी तया आसा थे एकससाइज याठीड़ी जाता है फ्लेक्सिबिटी मों वाकिंग योगा, स्ट्रेचिंग, साउंड थेरपी अचा उप्योग करतो। अच्छा रितिने सग्या आंगल नी पेशन्ट वर काम केला जाते। अच्छा नी पेशन्स नायून चा जोर वाड़ता। तैंची स्टैमिना वाड़तो। अच्छा नॉर्मल अक्टिविटी स्वता इंडि जो थेरपी नी शारणिक, मानसिक आर्थिक रिते ने सुद्धा रिहाबलेटेशन होतो। कामाल जाओ लागतात। अच्छा नी पन सुरू होतो। पर महत्वासे मुद्धे तुम्ही निमित्ता ने सांगित लेला है। अच्छा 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 ने सांगित लेला है। यहां ठीकाणिम अच्छा ने सांगित लाला है। सब्सक्राइब करते हैं रिहाबिलिटेशन आहे ग्रूप थेरपी योगा आहे साउन थेरपी आहे डायेट नूट्रिशन है का पोस्ट कोविड पेशन ना रीकवर होने साथी जो काई सगा जो जे काई हेल्प लागते ती सगी अंडर वन रूफ अवेलेबल आहे आने मधून पेशन नी यावा आचा फाइदा घ्यावा आणि अपलेया नॉर्मल लाइफ जगनेयाची परज सुरुवात करावी कोविड के लिनीकला तुम्ही जब भेट दीली तीथे जाओं तुम्ही ट्रीट्मेंट गितली ता नक्की साथा फाइदा तुम्छा पुडचा भवितव्या साथी होग शोकतो डॉक्टर वेस अंपलेया में आज अपलेयले इथे सांबाव लागते मातर तुम्ही आलात आड़ी खुप चान आड़ी मोलाचा मारगदर्शन आमचा प्रिक्षकाना के ले तया बदल मनो पूर्वकाभार आड़ी आनतर हितगुज आमचा खास करिक्रमात आज अपनी थे समतो तुम्ही पहात्र आमचा खास करिक्रम हितगुज